दुनिया रोज नए एक्स्प्रिमेंट कर रही है साइस और टेकनोलाजी दिन बदिन इतने एडवांस होते जार हैं कि अगले कुछ सालों में इंसान किसी और दुनिया का हिस्सा होगा आज बात हम ऐसे ही प्रोजेक्ट की बारे में करेंगे जो फ्यूचर में दुनिया को एक नए पहचान देने वाले हैं पहला प्रोजेक्ट नुग्लियर फ्यूजन अमेरिका के इनर्जी डिपार्टमेंट में कुछ साइंटिस्टों ने निकलर फ्यूजन एक्स्परिमेंट का सक्सेस्पूली क्रेक्ट किया है इसमें ड्यूटेरियम और ट्राइटेनियम के एटम को जोड़कर एक बड़ा एटम बनाती हैं जिसे बहुत सारी एनर्जी निकलती है यानि एक ऐसा टेक्निक जिसके जरिए सूर की तरह साफ और सेफ एनर्जी प्रोड्यूज की जा सकती है यह टेकनिक इतनी सामदार है कि सिर्फ एक गिलास पाने से एक घर के लिए पूरे एक साल की विजली पैदा की जा सकेगी अनुमान है कि साल 2030 तक यह प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा दूसरा प्रोजेक्ट दा लाइन सेटी साउदी अरब सिसो की दिवारों को बीच बसा एक अनोखा सहर बनाने जा रहा है जिसकी लंबाई 170 किलो मीटर होगी लेकिन चोडाई महिस 200 मीटर ना कार होगी ना कोई सड़क चारो तरह बस फ्रेस यार सब कुछ नियूरिबल एनरजी पर बेस दोगा मौसम की बात करे तो साल भर एक जैसा मौसम बना रहेगा साउदी अरब के एक क्राउड पिर्स मुहम्माद बिन सल्मान का दावा है कि यह सहर दुनिया के लिए भविस का ब्लू पिंट साबित होगा पीज़ा प्रोजेक्ट दोश्टारली मैड यह एक ऐसी दवा जिसके जरिये पहली बार कैंसर को जड़ से खत्म किया जा सकेगा यह दवा इंसानी सरीर में एंटी बॉडी की अल्टरनेटर की तरह काम करती है यह PD-1 नामक कैंसर की कोज़कों के उपर चिपक जाती है और उनमें मौजूद है कि इस्पेसल प्रोटीन को ब्लॉक कर देती है जिससे छुपी हुई कैंसर को इसकाएं विजवल हो जाती है और हमारा इमेनो सिष्टम उन्हें खत्म कर देता है अमेरिकी सांटिस्ट ने साल 2021 में 18 मरीजों पर इस दवा का ट्राइल किया था जो पूरी तरह से सक्सेस्पूल रहा अभी इस दवा की एक डोज की कीमत लगबक साड़े आठ लाग उपए है जो की काफी मरीजों के पहुँ से बाहर है चौथा प्रोजेक्ट सूपर सोलजर चीन एक ऐसी फोज बना रहा है जो दिखेगी तो इंसानों के जैसे ही लेकिन वह ना तो बिमार होगी और ना ही उसे भूग लगीगी और ना ही किसी प्रकार के बायो केमकल का उस पर असार होगा जीने नाम दिया गया है सूपर सोलजर सूपर सोलजर को किसपर टेकनोलाजी की मदद से बनाया जा रहा है क्रिप्सर टेकनोलाजी एक ऐसी टेकनोलाजी है जिसके जरिये इंसान के जीन में बदलाव करके मन चाहा बच्चा पैदा किया जा सकता है चीन की कम्यूनिस्ट सरकार 2020 में इस रिसर्च पर काम कर रही है अगर चीन का ये प्रोजेक्ट काम्याब होता है तो उसे सुपर पावर बनने से कोई नहीं रोख पाएगा नासा ऐसा स्पेस क्राप तयार कर रहा है जिनके जरिये खत्रा बनने वाले इस्टेराइड से धर्ती को बचाया जा सकेगा या इस्पेस क्राप धर्ती की ओर आने वाले इस्टेराइड से ठकरा कर उनकी दिसा बदल देंगे इसके लिए 26 सितंबर 2022 को नासा ने अपने पहले डार्ट स्पेस क्राप्ट यानी डावल इस्टिराइड रिडारेक्शन टेस्ट का ट्रायल किया साल 2023 में पत्या चलेगा कि नासा का ये टेस्ट कितना सक्सेस्पूल रहा इसके अलावा बेबी पाउर्ड मसीन से बच्चे पैदा करना, सेंड बैटरी से एनर्जी प्रोडक्शन और चाट पर मिनरल्स की खोज जैसे प्रोजेक्ट पर भी काम जारी है तो इस तरह फ्यूचर में दुनिया का एक नया और एडवांस रूप देखने को मिलेगा और भी इसी प्रकार की वीडियो से जुले रहने के लिए बने रहें दाखवरदार में इसके साथ चैनल को सस्काइब करें, सेयर करें, धन्यवाद